राधे राधे आप सभी भक्तों को। तो जन्माष्टमी आने वाली है और आप सभी भक्त जन्माष्टमी की तैयारी कर रहे होंगे। तो मैं आपको कुछ ऐसी पांच चीज़ें बताने वाली हूँ जो जन्माष्टमी में आपको ज़रूर खरीदनी चाहिए और उसके बिना जन्माष्टमी अधूरी है। अगर आप कृष्ण भक्त हैं तो आप ज़रूर जन्माष्टमी मनाएं और जन्माष्टमी में भगवान के लिए, श्री कृष्ण जी के लिए, छोटे लल्ला के लिए ज़रूर ये पांच चीज़ें अपने घर पे लेके आएँ और फिर देखिए कि लल्ला कितना खुश होगा और आपके घर में खुशियाँ ही खुशियाँ आएगी। तो जन्माष्टमी में आपको सबसे पहले जो चीज़ लेनी है वो है बांसुरी। तो कान्हा को बांसुरी कितनी पसंद है ये तो सभी जानते हैं, तो बांसुरी आपको ज़रूर ख़रीदनी है। भले ही आपके कान्हा के पास कितनी ही बांसुरियाँ हो, आपको उनके लिए नई बांसुरी ज़रूर ख़रीदनी है। आप चांदी की बांसुरी भी खरीद सकते हो, आप चाहो तो लकड़ी की बांसुरी भी खरीद सकते हो। तो आपको बांसुरी नहीं भूलना है, कान्हा को बहुत प्रिय है तो सबसे प्रिय चीज़ ज़रूर लेकर आएँ। दूसरी इम्पॉर्टेंट चीज़ है गाय और बछड़े का स्टैचू, जो जन्माष्टमी के दिन बहुत मिलता है। आपको उसे अपने मंदिर में रखना है, जिससे कि आपके भाग्य में वृद्धि होती है और संतान योग भी प्राप्त होता है। तीसरी चीज़ है मोर पंख। मोर पंख कान्हा को कितना पसंद है ये तो हम सभी जानते हैं। मोर पंख आपको अपने घर में रखना है, खरीद के लाना है और आप अपने हॉल में सजा सकते हो, आप मंदिर को सजा सकते हो और कान्हा के लिए मोर पंख ज़रूर लेकर आएँ, जिससे कि आपके घर में पॉजिटिविटी आए, आपके घर में सुख शांति आए। तो चौथी चीज़ जो आपको अपने घर में लानी है वो है माखन। कान्हा को माखन पसंद है ये पूरी दुनिया जानती है। माखन आपको ज़रूर ख़रीदना है। वैसे तो माखन घर में ही निकालना चाहिए, लेकिन अगर मुमकिन ना हो तो आप बाज़ार से माखन खरीद के ज़रूर लाएं। पांचवी चीज़ है झूला। आपको कान्हा के लिए झूला ज़रूर ख़रीदना है, क्योंकि जन्माष्टमी के दिन झूला झुलाया जाता है प्रभु को, तो आपको झूला ज़रूर ख़रीदना है, आप जिसमें अपने छोटे लड्डू गोपाल को बिठा के उन्हें झूला झुला सकें। तो ये थी वो पांच चीज़ें जो आपको अपने मंदिर के लिए ज़रूर लानी है जन्माष्टमी के दिन, और इसके बिना जन्माष्टमी अधूरी रहेगी। लल्ला को खुश करना है तो आपको ये पांच चीज़ें अपने घर में ज़रूर लानी चाहिए। ऐसी ही इम्पॉर्टेंट वीडियोस देखने के लिए और भगवान कृष्ण से जुड़ने के लिए please subscribe to my channel. और अगर आपको ऐसे ही कोई प्रश्न है भगवान से जुड़ा हुआ तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर डालें, मैं कोशिश करूँगी कि उसका जवाब दूँ और उस पर वीडियो बनाऊँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। राधे राधे।